So hello everyone, this is Satya Rao. आज हम देख रहे हैं कि ये एस्ट्रॉयड का INPACT क्या हो सकता है, क्या अर्थक्वेक पे एस्ट्रॉयड का INPACT हो सकता है? जी हाँ, हो सकता है बिल्कुल। और अगर हमें ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, बहुत सारे तरीके से ज्वाइन कर सकते हैं। Eight five zero seven eight three one zero four six पे कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। नीट के लिए ये बिल्कुल फ्री है, बाकी सब कोर्सेज़ के लिए पैसा लगेगा, ठीक है। सो पैड कोर्सेज है, ये मेरे अंडर में है इसलिए फ्री है, ठीक है। जो भी मेरे पास रहता है वो मुफ्त रहता है, you know. Thank you. अब इसको मैं क्लियर कर देता हूँ। और next YARABUBA asteroid impact crater, ठीक है। देखते हैं कि इसका CRATER का INPACT कुछ हुआ है क्या, अर्थ अर्थक्वेक से INPACT हो सकता है क्या। अभी हमने इसके पिछले वीडियो में हमने देखा था, जो कि आप चैनल पर जा कर के सर्च कर सकते हैं वीडियो में, है ना, कि अर्थ का क्या, अर्थ कैसे मतलब फंक्शन कर रहा है उसका, और SESMICNOISE क्या होता है उसको देख सकते हैं जा कर के। हम YARABUBA के बारे में देखते हैं, बोल के अब देखते हैं कि ये क्या है। अभी ये NEWS में था, है ना, अब NEWS में तो हटा ही दो कि अब ये पाँच साल पहले NEWS में था। According to new study the YARABUBA impact structure is the oldest non asteroid crater on the earth. Crater के बारे में आपने सुना होगा, जैसे हमारे यहाँ है लोनार का, तो ये पृथ्वी का सबसे पुराना एस्ट्रॉयड है, एस्ट्रॉयड CRATER है। अब एस्ट्रॉयड क्या होता है, तो सन होता है, you know सन, और सन के बगल, बगल में होता है मरकरी, फिर होता है वेनस, फिर होता है अर्थ, फिर होता है मार्स, और यहाँ पे होता है एस्ट्रॉयड। एस्ट्रॉयड बेल्ट है ये। यहाँ से कभी-कभी कुछ टुकड़े यहाँ आ जाते हैं, इसके आगे भी चले जाते हैं, कभी इधर भी, कभी इधर भी, कभी इधर भी, कभी इधर भी, ठीक है। तो नया स्टडी ये बोलता है कि YARABUBA जो INPACT स्ट्रक्चर है, ये सबसे ओल्डेस्ट है अर्थ के क्रेटरों में, ठीक है, एस्ट्रॉयड क्रेटरों में। CRATER क्या होता है, तो ये CRATER का फोटो दिखाता हूँ कि एक डिप्रेशन बन जाता है कहीं भी, आ, कोई फॉरेन सोर्स के कारण, फॉरेन मटेरियल के कारण, तो इसको CRATER बोलते हैं। अब कह रहा है कि इसके बारे में देखते हैं कि ये है क्या, तो ये सबसे पहले इसके बारे में देखते हैं कि लोकेशन कहाँ है। तो ये है एक जगह YARABUBA, वहाँ पे लोकेटेड है। ये एक टाउन है जो कि अरे कृष्णा, अरे बाप, पैर रे पैर, मिका मिकाथरा इन द वेस्टर्न AUSTRALIA में है ना। जो YARABUBA INPACT है वो कह सकते हैं कि प्रोटेरोजोइक इयोन में हुआ था। अभी ये भी दिखा दूंगा कि प्रोटेरोजोइक क्या है, फेनोजोइक क्या है, सेनोजोइक क्या है, मेसोजोइक क्या है, ये सब सब दिखाऊंगा। अभी इतना याद रखो कि ये जो YARABUBA INPACT है ये कब पड़ा था, तो सेनोजोइक, प्रोटेरोजोइक में पड़ा था, ठीक है, प्रोटेरोजोइक इयोन में पड़ा था। लोकेशन क्या है इसका, तो वेस्टर्न AUSTRALIA है। ये देखो यहाँ पे है, ये ऐसे अगर चीना की अगर लाइन खींचो तो ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। तो ये वेस्टर्न AUSTRALIA में है YARABUBA CRATER, और ठीक है।
और प्रोटेरोजोइक योन का बना हुआ है। कहाँ पे है? प्रोटेरोजोइक योन का बना हुआ है, ठीक है। ये डेट है, टाइम है, समझ में आता है ना, समय समझ में आता है, पाँच हज़ार साल पहले, पाँच लाख साल पहले, इस तरीके से। तो ये प्रोटेरोजोइक योन का है। एस्ट्रॉयड CRATER जो है वो कितना पुराना है? तो दो दशमलव नहीं, बाईस हज़ार उनतीस बिलियन साल पहले का है। इतना बिलियन तो पृथ्वी का उम्र भी नहीं हुआ है, दो दशमलव दो बिलियन साल पहले का है, ठीक है, क्योंकि पृथ्वी का उम्र ही चार दशमलव पाँच बिलियन का है, तो बाईस हज़ार साल, बाईस हज़ार बिलियन कैसे हो जाएगा? ये बढ़िया से पॉइंट नहीं दिया हुआ हो सकता है, कॉमा लगा के लिख दिया। ओके, अब देखते हैं कि अगर एस्ट्रॉयड आया है तो क्या INPACT हो सकता है। एस्ट्रॉयड आया है तो इसका INPACT ये हो सकता है कि जो हमने कल वीडियो में देखा था यहाँ पे कि SESMICNOISE और सेस्मिक वाइब्रेशन जो है इस पर इफेक्ट हो सकता है। SESMICNOISE समझ में आ गया था, बहुत सारे परसिस्टेंट जो मल्टीट्यूड ऑफ कॉज के कारण हो सकता है ये नॉइज़, जैसे अनवांटेड कंपोनेंट सिग्नल को भी रोक सकता है ना, ठीक है। अभी आ, क्या था, हमने ये देखा था कि EARTH के SESMICNOISE लेवल में चेंज आ गया था कोरोना वायरस के कारण। अब क्योंकि लोग मूवमेंट कम कर रहे थे तो उसमें 30 से 50% लेवल का SESMICNOISE कम हो गया था। अब समझो कि कितने लोगों के लिए बेनिफिट, बेनिफिशियल था हेल्थ पे और इस सब पे, आराम से कम हो सकता है। तो ये हम देख रहे थे। ओके, तो ये वीडियो कितने मिनट का हो गया है? अभी चार मिनट का हुआ, एक मिनट और देख सकते हैं। तो कल का ये फंस गया था कि what is continental axis hypothesis. अब ये हाइपोथेसिस है कि थ्योरी है क्या, ये देखते हैं। कह रहे हैं कि इसको कॉन्टिनेंटल ओरिएंटेशन हाइपोथेसिस भी बोलते हैं, कि मतलब कॉन्टिनेंट किस तरीके से ओरिएंटेड है, ठीक है। अब कह रहा है कि it refer to the hypothesis on why certain region of the world throughout the history experience more economic development than others. अब इसको हाइपोथेसिस को देखना, कह रहा है कि पृथ्वी का कुछ रीजन जो है, कुछ रीजन, सर्टेन रीजन, ये हाइपोथेसिस ऐसा बोल रहा है कि पृथ्वी का जैसे कुछ रीजन है वो पूरे इतिहास में ही इतना ज़्यादा अर्न क्यों करते रहता है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट क्यों होते रहता है वहाँ पे बा, बाकियों के कंपैरिजन में। जैसे ये भारत को चिढ़ाना चाह रहा है या फिर अभी अमेरिका या फिर जो भी अभी उसको चिढ़ाना चाह रहा है, कह रहा है कि कुछ ऐसे रीज़न होंगे जो इति पूरे लंबे समय तक लंबा अर्न करते रहेंगे। ऐसा क्यों होता है? ये हाइपोथेसिस है, थ्योरी नहीं है, तो इसको सत्य नहीं मान लेना, मान भी लेना तो क्या फ़र्क पड़ता है। अब ये कहता है कि it state that regions of the earth that are spread across a large latitudinal area, जो एरिया लार्ज लेटीट्यूड में फैला हुआ है, ठीक है, इस लेटीट्यूड से लेकर के इस ले, नहीं लेटीट्यूड, इस लेटीट्यूड से लेकर के इस लेटीट्यूड तक, ठीक है, Area that east to west, east से वेस्ट तक, are more likely to witness greater development than the region extend longitudinally that north to south. अब कह रहा है कि कोई धरती जो पूरब से पश्चिम की ओर फैला हुआ है तो वो ज़्यादा अर्न करेगा एज़ कंपेयर टू जो धरती उत्तर से दक्षिण की ओर फैला हुआ है। क्या बोल रहा है कि भारत जो है कम अर्न करेगा एज़ कंपेयर टू बाकी सबके North America, South America, Australia, Russia, इन सब के कंपेरिजन, क्योंकि वो ईस्ट से वेस्ट ज़्यादा फैले हुए हैं। बढ़िया मजाक करते हो। और ये कारण क्या बता रहा है कि this is because of temperature are largely similar because the latitude. कह रहा है कि तापमान क्योंकि इस लैटिट्यूड में पूरा यहाँ से यहाँ तक समान होने वाला है, इसके कारण लोग ज़्यादा वर्क करेंगे वेस्ट टू ईस्ट एक्सपेंशन वाले। अच्छा, which help technology idea to spread among the larger population, और ये हेल्प करेगा कि टेक्नोलॉजी जो है, आइडिया जो है वो ज़्यादातर लोगों तक पहुंच पाए as compare to north south extension के। चलो तुम्हारी मर्जी है तो मैं मान लेता हूँ, पर ऐसा तो कुछ होता नहीं होगा। चलो क्लियर हो जाए। अब it was first propose by American geographer, एक ज्योग्राफर थे अमेरिका के, उनके द्वारा जेआर डायमंड, हीरा है भाई, आदमी नहीं हीरा है। इस popular 1997 book guns germs and the gems and the steels, कह रहा है कि इन, इनका एक किताब था उन्नीस सौ संतानवे में इन्होंने लिखा था, बुक का नाम था गन जर्म्स एंड स्टील्स। इसमें इन्होंने पहली बार प्रपोज किया कि जो जिसका एक्सटेंशन वेस्ट टू ईस्ट होगा ज़्यादा, वो ज़्यादा अर्न करेगा एज़ कंपेयर टू जिसका नॉर्थ टू साउथ एक्सटेंशन होगा, ये कम अर्न करेंगे, ये ज़्यादा अर्न करेंगे। इकोनॉमिक डेवलपमेंट इस देश का ज़्यादा होगा, और इसको बोलते हैं कॉन्टिनेंटल एक्सिस हाइपोथेसिस। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही, आगे की वीडियो के लिए अगला video. Thank you so much.